जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों scholarship status काफ़ी लोगों का चेंज हुआ है। आइए इस संबंध में मैं अपने अनुभव से बताता हूं कि किस स्टेटस के scholarship आने की पूरी संभावना है और किन बच्चों का scholarship नहीं आने की संभावना है, किसके स्टेटस सही माने जाएंगे। तो मैं अनु-, अपने अनुभव के साथ आपको शेयर करूँगा। देखो, नो डाउट, बिना किसी डाउट के बच्चों, जिनका स्टेटस अगर ये दिखा रहा है कि verified recommended by district scholarship committee, वो बच्चे निश्चिंत होकर आराम से अपना सो सकते हैं, उनकी scholarship आ सकती है। यहाँ पे एक और समस्या ये है बच्चों कि अगर जिनका verified recommended by district scholarship committee आती है, उनके आने की पूरी संभावना है, हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो जाएंगे, क्योंकि कई बार पिछली, पिछली बार कई ऐसे बच्चों थे, लाखों लाखों ऐसे बच्चे थे जिनका ये होने के बाद भी scholarship नहीं आया था। रीज़न ये दिखा था कि फंड नॉट अवेलेबल। तो आ, संभावना पूरी है कि वेरीफाइड रिकमेंडेड बच्चों की आएगी अगर आपका फंड अवेलेबल होता है तो। तो ये हो गई पहली स्थिति। लेकिन सबसे सेफ और सबसे सुरक्षित स्थिति यही होती है कि verified recommended by district scholarship committee. इसके अलावा अगर हम अन्य स्टेटस की बात करें तो यहाँ पे आपके कुछ बच्चों का दिखाई देता है, लिखा रहता है बच्चों UID is invalid for DBT and beneficiary has been created has based on account. अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपके scholarship के लिए बच्चों आपकी बेनिफिशरी ऑलरेडी क्रिएट हो चुकी है, मतलब आपके अमाउंट को प्रोसीड करना गवर्नमेंट स्टार्ट कर चुकी है। लेकिन यूआईडी मतलब आपकी जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन जो नंबर होती है वो disable for DBT direct bank transfer के लिए डिसेबल माना जा रहा है। इस स्थिति में क्या करें, पहले मैं पिछले scholarship के अनुभव के बारे में बात करूं तो दोनों स्थिति है। मेरे पास ऐसे तमाम बच्चे हैं, एक मेरे बहुत ही खास दोस्त की स्थिति में बताऊं तो जिनका यूआईडी डिसेबल था लेकिन उनकी scholarship आई थी, इस बात की मेरी गारंटी है और मैं सत्य बोल रहा हूं कि यूआईडी डिसेबल होने के बाद भी scholarship आई थी। ठीक है, उन्होंने किया गया था बहुत ही आसान तरीके से, बैंक में पैन कार्ड और आधार कार्ड अपडेट करा दिया था और ऑलरेडी अपडेट था, कोई डाउट नहीं, उनका ऑलरेडी अपडेट था। ये कंफर्म करने के लिए कि क्या आपका ऑलरेडी अपडेट है या नहीं, आप ग्राहक सेवा केंद्र देखे होंगे आसपास होगा, आप जाके सिंपल उससे सौ रुपये निकाल लीजिए। अगर वो ग्राहक सेवा केंद्र निकाल पा रहा है आपके पैसे आपका अंगूठा लगाकर, इसका मतलब कि आपका यूआईडी वैलिड है, यानी कि आपका एबल है। ठीक है, इन केस नहीं होता है तो आधार कार्ड पैन कार्ड से केवाईसी करा लीजिए, काम खत्म। इसमें बहुत ज़्यादा समस्या नहीं, बस इसका एकमात्र रीज़न ये होता है बच्चों कि क्या आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड अपडेटेड है कि नहीं। अगर अपडेटेड है तो निश्चिंत रहिए, पैसे आएंगे। ये भी बात सत्य है कि पिछली बार कुछ बच्चों के यूआईडी डिसेबल के बाद पैसे नहीं आए थे, लेकिन वहाँ भी रीज़न ये लिख के आ रहा था कि फंड नॉट अवेलेबल। तो यह स्थिति किसी भी हाल में नहीं होती है आपके पैसे न आने की।
पैसे आने आने की ये कंडीशन बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि आपका ऑलरेडी वेरीफाइड हो चुका है। सिंपल आप आधार कार्ड और पैन कार्ड से केवाईसी करा लीजिए, अगर केवाईसी हो चुका है तो निश्चिंत रहिए, फिर आप उसमें कुछ और नहीं कर सकते हैं। एक बार कंफर्म करना चाहते हैं तो जो ग्राहक सेवा केंद्र होते हैं उनसे कहिए कि भाई अंगूठा लगा के मेरे खाते से सौ रुपये निकाल लो, अगर हो जा रहा है तो काम खत्म, इसमें आपको कोई समस्या लेना नहीं है, इसमें आप कुछ और नहीं कर सकते, आप इस मामले में निश्चिंत रहिए। चलिए अगर हम अगली कुछ और स्थितियों की बात करें तो भैया जिनका वेरीफाइड है उनको बहुत बहुत मुबारक, बस इंतज़ार करिए। लेकिन बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ेगा कि जिनका रिजेक्ट हो चुका है बच्चों, देखिए रिजेक्ट की स्थिति में अब आप कुछ और नहीं कर सकते, क्योंकि रिजेक्ट मतलब किसी कारणवश रिजेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे रिजेक्शन का कारण दिखा रहा है कि institute not verified by the affiliating agencies, आपका जो इंस्टीट्यूशन है वो शायद एफिलिएटिंग एजेंसी से वेरीफाइड नहीं है, यानी कि वहाँ से उनकी मान्यता नहीं है या फिर scholarship के लिए वहाँ पे वो रजिस्टर्ड नहीं है, तो इसलिए आपका यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया है। अब ये एक और स्थिति आती है कि पिछले साल तो इसी भी, इसी महाविद्यालय के बच्चों का scholarship आया, तो इस बार क्या गलती हो गई, तो इसमें हम और आप और कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर कुछ करना है तो केवल आपका महाविद्यालय कर सकता है, वो इस बात का मांग करे या लेटर लिखे या फिर कुछ जो भी करना है वो करे, इसमें विद्यार्थी स्वयं कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि इंस्टीट्यूट, पूरे इंस्टीट्यूट को ब्लेम किया जा रहा है। तो विद्यार्थी का सब कुछ सही होने के बाद भी रिजेक्ट हो चुका है, तो इसका मतलब है कि इसमें विद्यार्थी कुछ नहीं कर सकता, आपका संबंधित महाविद्यालय या कॉलेज ही इसमें कुछ कर सकता है। वैसे संभावनाएं बहुत कम है, क्योंकि एक बार रिजेक्ट होने के बाद दोबारा पैसे नहीं आते हैं, ये वास्तविकता है, क्षमा चाहते हैं इसके लिए। चलिए अगली स्थिति की बात करें बच्चों तो UID never enable for DBT, फिर से वही कंडीशन है। आप एक बार अपना केवाईसी चेक कर लीजिए, अगर केवाईसी कंफर्म है तो इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है, आपके पैसे आने की पूरी संभावना है। यहाँ पे आपका verify recommended district scholarship committee हो चुका है, तो इसमें आपको निश्चिंत रहना है। अगर हम अगले स्थिति की बात करें बच्चों तो अगला स्थिति देखेंगे, ये बहुत सारे बच्चों का है, हालांकि उनका सही है। Bank name and IFSC code are not related to each other. देखिए यहाँ पे अगर हम सच्चाई बताएं तो यहाँ पे बच्चों के साथ धोखा हुआ है, मजाक हुआ है, क्योंकि उनका सही स्थिति होने के बाद भी, क्योंकि कोई भी एक बच्चे दो बच्चे की बात नहीं, तमाम ऐसे बच्चे, हज़ारों हज़ारों ऐसे बच्चे हैं जहाँ बैंक और आईएफएससी बिल्कुल सही है, उसके बाद भी यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें तो ग्रामीण बैंक के साथ ऐसा देखने को मिला है। तो आप इसमें देखिए रिजेक्ट होने के बाद तो आप कुछ नहीं कर सकते, ये फैक्ट है, scholarship आनी मुश्किल है आपकी। लेकिन अगर आप करना चाहें तो एक बार स्टेटस आप बैंक वालों से दिखा सकते हैं, फिर वहाँ से वैसे मुश्किल है, जिन बच्चों का एक बार रिजेक्ट हो जाता है फिर आना मुश्किल हो जाता है। तो ये भी कंडीशंस है, तो क्षमा के साथ कहना चाहूँगा कि अब इसमें आपकी कुछ बनती नहीं है, रिजेक्ट हो चुका है आपकी scholarship. हालांकि आपका ये सही है, आप थोड़ा सा मांग कर सकते हैं, बैंक से एक बार बात कर सकते हैं, वैसे संभावनाएं कम है कि इस स्थिति में आपकी scholarship आए।
चलिए, verified recommended by district scholarship committee आपका बहुत ही सुरक्षित है, यह स्टेटस सबसे सही है। और अगर किसी बच्चे ने पूछा है कि क्या scholarship आएगी, जानकार लोग बताएं, तो जी हाँ बिल्कुल आपकी सबसे सुरक्षित स्थिति है, तो इस स्थिति में आपके पैसे आने की पूरी संभावना है बच्चों। अच्छा, अगर इस स्थिति को, अगर आप इस स्टेटस को अगर ध्यान से देखेंगे तो इसमें आपको एक चीज़ नज़र आएगी कि इस बालक का जो पूर्णांक है वो 700 है, यानी कि मैक्सिमम मार्क्स 700 है, और इनका ऑब्टेन मार्क्स जो प्राप्तांक है 378। अगर हम इसकी परसेंटेज की बात करें तो इसका परसेंटेज लगभग 54% हो जो होगा। और अच्छी बात यह है कि 54% होने के बाद भी आपका scholarship यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। तो जिनका वेरीफाई हो चुका है वो निश्चिंत रह सकते हैं, उनकी आने की पूरी संभावना है। हालांकि कुछ बच्चों का 60 होने के बाद भी नॉट वेरीफाइड हुआ है, लेकिन हाँ आप थोड़े से लकी माने जाएंगे जिनका 54 होने के बाद भी आपका यहाँ पे वेरीफाइड हो चुका है। चलिए अगर हम अगली स्थिति की बात करें तो बच्चों सेम वही bank name and IFSC code are not matched each other, so यहाँ पे भी रिजेक्ट हो चुका है। So I am so sorry, reject होने के बाद तो स्थिति आपको भी पता है कि मुश्किल है आपका मिलना। 7 मार्च को ये स्थिति रिजेक्ट की गई है। इसके अलावा ये कल का वो स्टेटस है जो बच्चों यहाँ पे 10 तारीख को, 10 मार्च को यहाँ पे वेरीफाइड, 10 मार्च के दिन काफ़ी बच्चों का वेरीफाइड हुआ है। तो इस तरह की स्थितियाँ नज़र आ रही हैं। 10 मार्च को अगर आप देखेंगे तो और भी बच्चों का यहाँ पे वेरीफाई हुआ है और जिनका वेरीफाई हुआ है वो काफ़ी सफल माने जा सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए स्टूडेंट इज़ इनएलिजिबल, यहाँ पे हुआ क्या है बच्चे का, rejected by district scholarship committee, college report student is ineligible. मतलब किसी कारण से डिस्ट्रिक्ट वाले को ये लगा कि ये इनएलिजिबल है, इनको मे बी आपके शायद अगर हो सकता है पेरेंट्स गवर्नमेंट जॉब में हो या फिर आपका जो आय प्रमाण पत्र वो ज़्यादा बन गया हो या किसी कारणवश, या फिर ओके यहाँ पे मसला ये है बच्चों कि यहाँ पे इनका प्रमोटेड विथ मार्क्स तो दिखाई दे रहा है, अटेंडेंस परसेंटेज ज़ीरो दिखाई दे रहा है, तो इस स्थिति में यहाँ पे इनका रिजेक्ट हो चुका है। हालांकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे व्याख्या नहीं की गई है, लेकिन हाँ स्टूडेंट डिस्ट्रिक्ट ने यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया क्योंकि स्टूडेंट इज़ इनएलिजिबल। तो यहाँ पे ये स्थिति में आपकी scholarship आनी असंभव है, लगभग नामुमकिन है। जिनका वेरीफाइड है उनका तो संभवतः मिलने की पूरी उम्मीद है बच्चों। ये कुछ और स्थितियाँ हैं जिनका वेरीफाइड है और इस प्रकार की स्थिति है। बाकी दोस्तों मेरी समझ से यही है, मैं फिर से रिपीट कर दूं, U I D never enable for D B T direct bank transfer, इसका कोई बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है। आप अगर बैंक से अपना के वाई सी तैयार रखते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आपकी scholarship आने की पूरी संभावना है। ऐसे बहुत सारे बच्चों का पिछले वर्ष आया है, इस बात की मेरी गारंटी है। मैंने खुद पर्सनली उनको जानता हूं जिनका scholarship इस स्थिति में भी आया है। तो मेरे अनुभव के आधार पर बच्चों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। बाकी अगर scholarship से संबंधित कुछ समस्या आ रही हैं और मेरे अनुभव में है, मेरी जानकारी में है, तो मैं डेफिनेटली सही तरीके से आपको गाइड करने की, हेल्प करने की कोशिश करूंगा। बाकी इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों। मेरी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जिनकी scholarship वेरीफाई हो चुकी हैं, आपकी scholarship जल्द मिलने की उम्मीद की जा सकती है। सो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। जय हिंद, जय भारत साथियों।